नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो एक इन्फॉर्मेशन के तौर पे है। ये oyster मशरूम का बैग है जो स्क्रीन पे आप देख पा रहे हैं। आ, ये oyster मशरूम का जो बैग है इसमें आपको दिख रहा होगा कुछ इन्फेक्शन। अब ये किस तरह का इन्फेक्शन है, कैसे फैला हुआ है, इसका क्या उपा-, उपाय है, कैसे आप इससे बचेंगे, इन्हीं सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए वीडियो बनाया है। तो इसको पूरा देखिए, सुनिए, ताकि आपको समझ में आ जाए और ऐसी गलती आप ना करें। अगर ऐसी गलती आप करेंगे तो आपका नुकसान बहुत ज़्यादा होगा। ज़्यादातर ऐसी गलतियाँ जो है, जो नए लोग हैं जुड़ते हैं मशरूम की farming से, उन्हीं से होती है और वो ध्यान नहीं देते हैं या उनको सपोर्ट नहीं मिल पाता है। तो किसी ने ऐसी गलती किया था, कहीं से ट्रेनिंग लिए थे तो उनको ऐसी दिक्कत आए तो हमारे यहाँ भी ट्रेनिंग लिए, तो फिर मेरे से जो है डिस्कस किए, मेरे पास फ़ोटो भेजे व्हाट्सएप पे, तो मैंने उनको solution बता दिया। तो मुझे लगा कि ऐसी गलती और भी लोग कर सकते हैं, तो ये वीडियो जो है इसीलिए मैंने बनाया ताकि ऐसी गलती आप ना करें। अब इसमें जानते हैं कि समस्या क्या आई। देखिए, जो बैग आप देख पा रहे हैं, आ, आपको बता दूं कि हमारे यहाँ जो ट्रेनिंग दी जाती है, online ट्रेनिंग दी जाती है, हर महीने दो ट्रेनिंग। और ट्रेनिंग में हम स्ट्रिक्टली बताते हैं आपको, जो रूल बताते हैं उसको स्ट्रिक्टली बोलते भी हैं कि आपको ये फॉलो करना है। और इसलिए बोलते हैं क्योंकि जो चीज़ें हम आपको बताते हैं ऑलरेडी उस पर वैज्ञानिक रिसर्च करके उस पर टेस्टिंग करते हैं, तभी वो आगे मार्केट में आता है और फिर वही चीज़ें हम आपको बताते हैं। तो आपको कोई रिसर्च नहीं करना है। जो मात्रा, जितनी मात्रा में हम बताते हैं कि, अ, बायोस्टीन कितना लेना है, फॉर्मलिन कितना लेना है, भूसा में, अ, पानी कितना इस्तेमाल करना है और कितनी देर के लिए उसे भिगोना है, सब कुछ हम आपको स्ट्रिक्टली फॉलो करने के लिए बताते हैं। लेकिन अगर उसमें भी आप दिमाग लगाते हैं और कुछ प्लस माइनस करने लगते हैं तो उसी से नुकसान होता है। ये चीज़ें आपको बिल्कुल नहीं करनी है। अब इसमें क्या गलती हुई थी, जिन, जिनका लगाया हुआ ये बैग है उनसे जब हमारी बातचीत हुई तो उन्होंने बताया कि भूसा हमारा कभी भीगा नहीं था। हमने पहला सवाल करा कि क्या भूसा पहले कभी भीगा हुआ था, जबकि ये चांसेस होते हैं, भूसा अगर पहले से कभी भीगा होता उसे नहीं इस्तेमाल करना होता oyster मशरूम के लिए। तो उन्होंने कहा नहीं, ऐसा नहीं था। हमने कहा ठीक है। दूसरा हमने पूछा कि आपने स्टरलाइजेशन जो है कितने समय के लिए किया था, भूसे को आपने कैसे स्टरलाइज किया था और कितने समय के लिए। तो उन्होंने बताया कि हमने इसमें बायोस्टीन और फॉर्मलिन मिलाया था। जो मात्रा बताया बिल्कुल सही था उनका, पानी का मात्रा भी सही था, भूसे की मात्रा भी सही था। लेकिन जो समय उन्होंने बताया 10 से 12 घंटे के लिए भिगोया था उन्होंने। तो हम आपको बताते हैं कि 16 से 18 घंटे के लिए भिगोना होता है फॉर्मलिन या बायोस्टीन का जब घोल बना के भूसा उसमें आप डालते हैं। तो वो इसलिए बताते हैं क्योंकि भूसे के अंदर जो भी जर्म्स होंगे, पहले से जो फंगस होंगी, वो सब डेड होने चाहिए, मर जाने चाहिए। अगर वो नहीं खत्म होंगे तो जब भी आप मशरूम का बीज इसमें डालेंगे और आप सोचेंगे कि आपके मशरूम का बीज का जो, अ, ग्रोथ है वो होने होगा और mycelium का ग्रोथ होगा, तो वो रुक जाएगा। क्योंकि जब इसमें से फंगस पहले से पड़े हुए हैं, वो डेड नहीं हुए हैं, या कोई इन्फेक्शन पहले से है वो ख़त्म नहीं हुआ है, तो उसका ग्रोथ पहले होगा और वो उसका ग्रोथ जब होने लगेगा तेज़ी के साथ, आपको पता है कि जो नुकसान करने वाली चीज़ें होती हैं वो बहुत तेज़ी से ग्रोथ करती हैं और जिसको आप ग्रोथ कराना चाहते हैं उसका बहुत स्लो होता है।
तो ये अननेसेसरी बिना काम की मशरूम थी, जो फंगस थे ये नुकसान करने वाले थे, जो पहले से इसमें पड़े हुए थे। क्योंकि भूसा 10 घंटे से 12 घंटे के लिए भिगोया गया था, इन ये डेड नहीं हो पाए थे अच्छी तरीके से, भूसे का शुद्धिकरण सही तरीके से नहीं हो पाया था। तो जो मशरूम पहले से फंगस पड़े हुए थे वो ग्रोथ करने लगे और जो हमने बीज मिलाया था उसमें कोई ग्रोथ नहीं आया। अब ये मशरूम का जो ग्रोथ हुआ है ये हमने नहीं बीज मिलाया है, ये बाहर जो हवा में उड़ते रहते हैं उनका ग्रोथ हो रहा है। और ये बैग जो आप देख रहे हैं ये बारह से तेरह दिन का बैग है। हम आपको बताते हैं कि बारह से पंद्रह दिन में mycelium run करता है तब मशरूम निकलते हैं। और इसमें बारह से तेरह दिन के अंदर आप देखिए इतने बड़े बड़े इसकी लंबाई आप निकाल कर अगर देखें पूरा तो कम से कम पाँच से सात सेंटीमीटर का हो चुका है। जबकि ये किसी काम का मशरूम नहीं है, ये सिर्फ अननेसेसरी मशरूम है जो अटैक हुआ है इस भूसे में और उसका जो स्टरलाइजेशन सही तरीके से नहीं हुआ है। और गलती क्या हुआ है कि सब कुछ सही कर कर उसमें गलती सिर्फ एक कर दिया गया कि भूसे को 16 से 18 घंटे के लिए भिगोने के लिए हम बताते हैं आपको, और इसमें जो है सिर्फ 10 से 12 घंटे के लिए भिगोया गया, जिसकी वजह से इसमें जो पहले से मौजूद फंगस थे, बैक्टीरिया थे या इन्फेक्शन थे वो डेड नहीं हुए, पूरी तरह से भूसा शुद्ध नहीं हुआ। तो यह गलती आपको नहीं करनी है। आप ध्यान रखिएगा, ट्रेनिंग चाहे आप हमारे यहाँ online प्राप्त करिए चाहे ऑफलाइन कहीं से प्राप्त करिए, जो आपको ट्रेनिंग में बताया जाता है उसको स्ट्रिक्टली फॉलो करना है। ऐसा नहीं है कि आपको बायोस्टीन का मात्रा बढ़ाना है या घटाना है, फॉर्मलिन का मात्रा बढ़ाना घटाना, कुछ भी नहीं करना। आपको जितनी मात्रा में जैसे बताया जाता है वही इस्तेमाल करना है। क्योंकि ये ऑलरेडी जो साइंटिस्ट रिसर्च करके हमें देते हैं, हम उसी को फॉलो करते हैं और आपको भी बताते हैं। अगर आप उसमें रिसर्च करने लगेंगे तो फिर आपको नुकसान होगा, और नुकसान करने से बेहतर है कि आपको जो बताया जाता है उसको फॉलो कीजिए। अगर कहीं आपको समझ में नहीं आता तो आप जहाँ से ट्रेनिंग लिए हैं वहाँ पे एक बार फ़ोन करके डिस्कस कर लीजिए, ताकि आपका नुकसान ना हो। अब ये जिनका बैग है वो बहुत सारे बैग लगाए थे, सारा का सारा उनका नुकसान हो गया। और इस, इस तरह से अगर आपको कोई इन्फेक्शन आपके बैग में फैलता है तो इसका कोई solution नहीं है, लास्ट में आपको बैग फेंकना पड़ेगा, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा मात्रा में मशरूम ग्रोथ कर रहे हैं जो इन्फेक्शन वाले हैं। तो ये पूरा पूरा बैग खराब हो जाएगा, इसका कोई solution नहीं है। तो मुझे लगा कि ये इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंचनी चाहिए ताकि आप लोग ऐसी गलती ना करें। तो ये इन्फॉर्मेशन कैसी लगी आप कमेंट करके बता सकते हैं, और अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you so much.